हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में bsc1stsemester में। आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है इन्वलप एंड Evolute। इस चैप्टर से भी एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए यहाँ पे दो चीजें हैं, एक है इन्वलप और एक है Evolute. Evolute टॉपिक अलग है, इन्वलप टॉपिक अलग है। अगर एग्जाम के पर्पस की बात करें तो इन्वलप वाले क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, Evolute वाले ज्यादा नहीं आते। लेकिन हाँ, थोड़ा सा टॉपिक है, पढ़ा आपको जरूर देंगे। अब बता देते हैं कि इन्वलप और Evolute है क्या। अगर बिल्कुल इजी लैंग्वेज में आपको याद रखना है, बस एक लाइन में या एक शब्द में याद रखना है, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि जो इन्वलप होता है वो क्या होगा, वो एक तरीके से टेंजेंट है। क्या है? टेंजेंट। अब टेंजेंट क्या है वो हम आपको टेंजेंट वाले चैप्टर में बता चुके हैं। क्या होता है, जो भी कर्व को टच करती हुई लाइन होती है वही टेंजेंट कहलाती है। इसी तरीके से एक वर्ड के लिए अगर हम आपको बताएँ कि Evolute क्या है तो वो एक तरीके से नॉर्मल होता है। आ गया समझ में? अब टेंजेंट और नॉर्मल दोनों चीजें हम आपको चैप्टर में पढ़ा चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए, अगर पूछी जाए डेफिनेशन की यहाँ पे Evolute क्या है या इन्वलप क्या है, तो लिखना कुछ नहीं है, आते केवल सवाल है, बस हम आपको बता दे रहे हैं कि इन्वलप और Evolute है क्या। देखिए जब Evolute पढ़ाएंगे तो उसके बारे में बता देंगे, लेकिन अभी इन्वलप के बारे में जानते हैं। तो हमने आपको एक वर्ड में क्या बताया कि इन्वलप क्या होगा, एक तरीके से टेंजेंट होता है। अब यहाँ पे बात देखिए, यहाँ पर हम आपको एक बात बता रहे हैं कि इन्वलप क्या होता है। बिल्कुल जैसे बता रहे हैं, अगर आप ऐसे याद रखेंगे तो बहुत सरल रहेगा। वैसे कहीं पे सवालों में कहीं नहीं काम आने वाला है, बस अगर वाइवा वगैरह में आपके पूछ लिया जाए कि इन्वलप क्या है तो आप उसे डिस्क्राइब कर सके, इसीलिए केवल बता रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे इन्वलप क्या होता है, जैसे कि कोई कर्व हमने बनाया तो वो कर्व के कई सारे हम मेंबर्स बनाएंगे। मेंबर्स का मतलब है उसके सदस्य बनाएंगे, ठीक है। तो वो क्या कहलाएगा, फैमिली ऑफ कर्व कहलाएगा। और वो सारे जो भी मेंबर होंगे वो सारे मेंबर कर्व को टच करने चाहिए। तो ये इन्वलप की क्या होती है, कंडीशन होती है। साथ में वो सारे मेंबर तो कर्व को टच ही करेंगे, साथ ही अदर जो मेंबर्स हैं वो भी हमें क्या करने चाहिए, किसी ना किसी मेंबर को टच करना चाहिए। तो वही क्या कहलाता है, इन्वलप कहलाता है फैमिली ऑफ कर्व के लिए, ठीक है। तो हम आपको एक थोड़ा सा फिगर बना के समझा देते हैं हमने क्या कहा। हमने आपसे कहा कि हम पहले बात तो एक कर्व बना ले रहे हैं, ये क्या है, सर्किल बनाया, मतलब एक हमने कर्व बना लिया। तो कर्व को हमने क्या कहा, पहले कई सारे इसके मेंबर्स बना लेंगे, जैसे कि एक लाइन हमने यहाँ पे खींची, ठीक है, एक लाइन हमने यहाँ पे खींची, और एक लाइन हमने ये लीजिए यहाँ पे खींच दी, एक लाइन यहाँ पे खींच दी, एक लाइन यहाँ खींच दी। तो ये सारी हम क्या कर रहे हैं, लाइनें खींच रहे हैं। तो यहाँ पर ये सारे वन टू थ्री, मतलब जितने भी हमने लाइंस खींची हैं ये सारे क्या कर रही हैं, इस कर्व को टच कर रही है ना कहीं ना कहीं। देखिए अगर इस वाली लाइन को देखेंगे यहाँ टच कर रही है, इस वाली लाइन को देखेंगे तो यहाँ टच कर रही है, इस लाइन को देखेंगे यहाँ टच कर रही है, मतलब सारी जो लाइंस है वो किसी ना किसी को मतलब कहीं ना कहीं कर्व को टच कर रही है। तो अभी जो हमने आपको बताया था ओरल, वही बताया था कि कर्व को क्या करना चाहिए, टच करने चाहिए उसके मेंबर्स। तो ये जो लाइंस है इस कर्व के लिए क्या हो जाएंगे, उसके मेंबर हो जाएंगे। तो ये क्या कहलाएगा, फैमिली ऑफ कर्व कहलाएगा। क्या कहलाएगा, फैमिली ऑफ कर्व। जैसे कि फैमिली की अगर हम बात करें तो फैमिली का मतलब क्या होता है, परिवार। और एक परिवार, परिवार कब बनता है, परिवार भाई किसी एक इंसान से तो नहीं बन जाएगा। परिवार का मतलब होता है जिस परिवार में कई सारे सदस्य हो, सदस्यों को मिलाकर मतलब मेंबर्स को मिलाकर फैमिली बनती है ना। तो वही है, देखिए ये एक मेंबर हो गया, दो मेंबर, तीन मेंबर, मतलब ये सारे क्या है, मेंबर्स हैं इस इस कर्व के लिए। तो इसीलिए ये क्या कहलाएगा, फैमिली ऑफ कर्व कहला दिया जाएगा, ठीक है। और अब यहाँ पे देखिए ये फैमिली ऑफ कर्व हो गया। अब इन्वेलप की एक और कंडीशन है कि हर एक मेंबर जो है, जैसे कि जो लाइन्स हमने बनाई है, ये हर एक मेंबर किसी ना किसी मेंबर को टच करना चाहिए। देखिए यहाँ पे अगर ये एक लाइन है तो इस वाले मेंबर को टच कर रहा है, ये वाली लाइन है तो देखिए यहाँ वाले मेंबर को भी टच कर रहा है, इस वाले मेंबर को भी टच कर रहा है। तो हाँ, इस तरीके से जब भी कोई कर्व होगा उसी को क्या कहेंगे, envelope of the family of the curve. आ गया समझ में? ये बेसिकली बिल्कुल सरल भाषा में हमने आपको डेफिनेशन बता दी। अब ये तो सब नहीं आएगा, आएंगे इससे सवाल ही। तो सवाल देख लीजिए किस तरीके से पूछे जाते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है, find the envelope of the following curve. ये हमने दो कर्व लिखे हैं और इसके लिए आपको इन्वलप निकालना है। ऐसे ही क्वेश्चन आता है एग्जाम में, सेम ऐसे लिखा होगा फाइंड the envelope, आगे कर्व दे रखा होगा, तो ये दो कर्व है। तो इन्वलप निकालने के कुछ तरीके होते हैं जो हम आपको डे बाय डे बताते रहेंगे। जैसे कि यहाँ पे दो कर्व है, इसे कैसे सॉल्व करेंगे उसे ध्यान से देखिएगा। जब भी इन्वलप निकालने की बात आती है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जैसे कि पहला क्वेश्चन ये दे रखा है, ये कर्व है, तो यहाँ पे देखिए हमने डाला पहला सॉल्यूशन और यहाँ लिखेंगे गिवन में कर्व। तो कर्व लिख लेते हैं, क्या दे रखा है, y बराबर m x plus a under root में वन प्लस एम स्क्वायर, ये दे रखा है हमको कर्व। अब जब भी इन्वलप निकालने के लिए कहे तो आज का जो पहला मेथड होगा वो होगा बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी से हम कर्व क्या निकालेंगे, इन्वलप निकालेंगे। बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी, ये तो फॉर्मूला आपने पढ़ा ही होगा, काफी पहले से बता ही दिया जाता है, बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी होता है। ये फॉर्मूला कब लगाते हैं, जब हम इक्वेशन को कंपेयर करते हैं किससे, a x square plus b x plus c बराबर जीरो। यहाँ पर कोई भी वेरिएबल हो सकता है, ठीक है। जब इस तरीके की इक्वेशन होती है तो यहाँ पे कंपेयर करके ए बी सी के मान निकाल के इस वाले फॉर्मूले में पुट करते हैं और यहाँ से हम क्या करते हैं, आपको सवाल सॉल्व करवाएँगे। तो आज के क्लास में जो हम आपको इन्वलप निकालना सिखाएँगे स्टार्टिंग में, तो वहाँ पर हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, कौन सा, बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। तो इन्वलप निकालने का एक तरीका तो ये होता है, कई सारे तरीके होते हैं, वो हम आपको जैसे जैसे डे बाय डे बताते रहेंगे, ठीक है। तो उनमें से पहला तरीका ये है बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। तो यहाँ पर आपको इस कर्व को इस वाले फॉर्म में बनाना होगा। भाई जब ये वाले फॉर्म में बनेगा तभी तो आप कंपेयर करके ये वाला फॉर्मूला लगाएँगे, वैसे तो लगा ही नहीं सकते। तो अभी तो ये वाली फॉर्म में है ही नहीं है, देख लीजिए ना, आपको इस वाले कर्व को ऐसा बनाना है, तो जब ऐसा बनाएँगे तब ये फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो क्या करेंगे इन्वेलप निकालने के लिए, हम पहले इस फॉर्म में इस वाले कर्व को बनाते हैं। तो बनाने के लिए क्या करेंगे, पहली बात तो ये है, ये जो अंडर रूट दिख रहा है इसे ही हटा देंगे। तो अंडर रूट हटाने के लिए क्या करते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं, लेकिन वो हम आगे करेंगे, एक लाइन उससे पहले लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ y चल रहा है, x है, m है और a है इस कर्व में। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो x और y ये तो कांस्टेंट हो गए, अब बचा m और a। भाई m और a में से कांस्टेंट तो एक ही हो सकता है, या तो a या तो m। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम आपको बता देते हैं कि a क्या है, कांस्टेंट है, तो फिर m क्या है। तो m के लिए एक लाइन लिखेंगे, यहाँ पे हमने यहाँ पे लिख दिया where m be the parameter. अब भाई ये पैरामीटर क्या है, तो यहाँ पे देख लीजिए क्या है। जब भी हम इन्वेलप वाले सवालों को सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर जो भी पैरामीटर होता है, ये जैसे हमने यहाँ पे आपको दिखा दिया कि m क्या है, पैरामीटर है। क्वेश्चन जब आपका एग्जाम में पूछा जाएगा, साफ-साफ क्वेश्चन में कर्व दिया होगा और साफ-साफ लिखा होगा कि इस कर्व के लिए ये जो हमारा कोई भी जो आपको दे रखा होगा एम ए जो भी होगा वो पैरामीटर है। जैसे कि इस कर्व के लिए एम पैरामीटर है, ज़्यादातर सवालों में यही होता है। तो एम हमने आपको बता दिया, वैसे तो अदरवाइज लिखकर ही आ जाएगा क्वेश्चन में, बता दिया एम पैरामीटर है। तो इन्वेलप निकालने के लिए जो भी पैरामीटर होता है, तो लास्ट में जो आप इन्वेलप निकालेंगे उसमें इस पैरामीटर को हटाना होता है। क्या करना होगा, पैरामीटर को हटाना होता है। अब हटाने के लिए आप वैल्यू भी उसकी पुट कर सकते हैं, यहाँ से वैल्यू निकालिए, इसी में जाकर पुट कर दीजिए, वहां से भी निकाल सकते हैं। तो ये भी एक इन्वेलप निकालने का तरीका होता है, लेकिन यहाँ पर हम इस तरीके से निकालना है। क्या किया, लिख दिया। अब इस अंडर रूट को खत्म करेंगे, तो अंडर रूट खत्म करने के लिए क्या करेंगे, पहले इसको इधर ले आएँगे, तो ये हो जाएगा y minus M x बराबर a under root one plus m square. अब अंडर रूट खत्म करते हैं, तो उसके लिए क्या लिखेंगे, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, दोनों साइड्स में क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। तो ये हो जाएगा y minus M x का होल ऑफ स्क्वायर बराबर a under root one plus m x का होल ऑफ स्क्वायर, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया। अब देखिए यहाँ पे a minus B का होल ऑफ स्क्वायर बन गया, तो इसके according a square plus b square, फिर क्या आएगा माइनस का टू, अब ये आ जाएगा ए बी, ठीक है, बराबर लगाया। यहाँ पे इस पर स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ पर स्क्वायर नहीं आएगा क्योंकि अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा ब्रैकेट में वन प्लस एम स्क्वायर। तो ये हमने स्क्वायर करके निकाल लिया। अब यहाँ पे ब्रैकेट को भी खोल देते हैं और ये सारे इक्वेशन इधर उठा लाते हैं। तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर प्लस का M square x square minus का टू एम एक्स वाई। ये ब्रैकेट यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई भी कर रहे हैं, साथ में इधर भी ले आएंगे। यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ए स्क्वायर इधर हो जाएगा माइनस का, ये हो जाएगा ए स्क्वायर एम स्क्वायर, लेकिन इधर आएगा तो माइनस का ए स्क्वायर एम स्क्वायर बराबर जीरो। अब इसे हम इस फॉर्म में बनाते हैं तो देखिए सबसे पहले सेकंड पावर वाली आती है, मतलब जिसकी पावर दो है, तो देखिए यहाँ पे पावर दो है, साथ में पावर दो एम की यहाँ पर भी है, तो दोनों में से एम स्क्वायर कॉमन हो सकता है। कॉमन हो के ब्रैकेट में क्या मिलेगा, x square minus a square. तो ये हमने यहाँ लिखा है x square minus a square, अब यहाँ ब्रैकेट के बाहर एम स्क्वायर लिख दिया, दोनों में से कॉमन लेके। अब उसके बाद देखिए जो भी यहाँ पे वेरिएबल, यहाँ पे मतलब पैरामीटर क्या चल रहा है, एम चल रहा है, तो केवल एम वाले ही आपको देखने होंगे, तो कर लिया। अब एम वाला कहाँ है, एक ही एम वाला है, तो इसे भी लिख लेते हैं। ये दे रखा है माइनस का टू एम एक्स वाई, ठीक है। अब क्या बचा, अब बचा माइनस का ए स्क्वायर और यहाँ बचा प्लस का वाई स्क्वायर। तो इस तरीके से लिख लीजिए, ब्रैकेट यहाँ पर लगा देंगे और बराबर में क्या हो गया, जीरो हो गया। अब देख लीजिए ये सेम इक्वेशन ऐसे बन गई। अगर हम इसे कंपेयर करें तो यहाँ लिखेंगे कंपेयर विद, कंपेयर कर दे अगर हम इसे किससे, ए एम स्क्वायर प्लस का बी एम प्लस सी बराबर जीरो। तो यहाँ से देख लीजिए ये ए का काम कौन करेगा, ये बी का काम कौन करेगा, ये सी का काम कौन करेगा, ये। तो इस तरीके से फॉर्म में बना लिया। अब देख लीजिए लिख भी देते हैं, ए का मान कितना आ जाएगा, x square minus a square, B का मान कितना आ जाएगा यहाँ पे देखिए प्लस होता है और यहाँ पे क्या चल रहा है माइनस, तो ये आ जाएगा माइनस का टू एक्स वाई। एम को कंपेयर किया तो एम को नहीं लिखेंगे, जो बाकी के उसके क्या हो जाएंगे कोफिशिएंट उसी को लिखा जाएगा। फिर सी का मान कितना आ जाएगा यहाँ पे, सी का मान आ जाएगा यहाँ पे y square minus a square. सारे मान आ गए। तो बस इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखिए इसलिए रिक्वायर्ड इन्वलप, तो यहाँ लिखा हमने रिक्वायर्ड इनवलप, रिक्वायर्ड इन्वलप में फॉर्मूला लिखेंगे बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। अब देखिए बी का मान कितना है, इतना चल रहा है, इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस तो वैसे ही प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा four x square y square, ठीक है। फिर क्या चल रहा है, फोर है और ए का मान कितना है, ए का मान दे रखा है x square minus a square, तो लिख देते हैं x square minus a square. उसके बाद सी का मान ये दे रखा है, इसे भी लिख लेते हैं y square minus a square. लिख लिए सारे मान। अब देखिए ये वाले चार से ये वाला चार कैंसिल हो गया, क्या बचा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बराबर, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे, पहले इन दोनों की कर लेते हैं तो ये आ जाएगा x square y square minus का एक्स स्क्वायर ए स्क्वायर आ गया। अब यहाँ पे देखिए इसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का वाई स्क्वायर ए स्क्वायर और फिर उसके देख माइनस माइनस हो जाएगा प्लस ए की पावर फोर। अब देखिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर ये भी दोनों आपस में कैंसिल हो गए, जीरो बचा। और अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस वाले माइनस के तो इसे उधर उठा लाते हैं क्योंकि ये जीरो तरफ बन रहा है, इसको इधर उठा लाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा X square A square plus का वाई स्क्वायर ए स्क्वायर। क्या किया हमने, बस ये दोनों माइनस के थे, इधर उठा कर लाए तो प्लस के हो गए। बराबर में क्या चल रहा है, ए की पावर फोर, यहाँ पे ए स्क्वायर ए स्क्वायर है, कॉमन निकाल ले रहे हैं। जब ए स्क्वायर हम कॉमन निकाल लेंगे तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बराबर ए की पावर फोर, ये नीचे जाएगा तो ये पावर कैंसिल होगी, पावर यहाँ पे केवल टू बचेगी। तो फाइनली हमारा कितना आ गया, X square plus Y square और is equals to A square. तो यही क्या है हमारा फाइनल आ गया है आंसर, यानी कि यही हमारा क्या है, इन्वेलप है। तो इन्वेलप को निकालने का तरीका ये होता है, बस ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। और किस तरीके से इस फॉर्म में बनाएंगे, तो जो भी कर्व है उसके लिए पहले पैरामीटर वाली लाइन लिखते हैं, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करके इधर उधर करके इस फॉर्म में बना के कंपेयर करके फॉर्मूले में रख के इन्वेलप को निकाल लेते हैं। अब इस आंसर में देखिए क्या एम कहीं आ रहा है, एम आ ही नहीं रहा है। तो हमने आपको जो भी स्टार्टिंग में बताया था कि जो भी पैरामीटर होगा उसे हटाना होता है, तो पैरामीटर भाई यहाँ है ही नहीं, तो यही क्या कहलाएगा, इन्वेलप कहलाएगा। आ गया समझ में। इसी तरीके से जो सेकंड कर्व है इसको भी ऐसे ही सॉल्व करेंगे। देखिए हमने यहाँ डाला सॉल्यूशन नंबर टू, गिवन में कर्व लिखेंगे। तो सबसे पहले हमने लिखा गिवन, और कर्व क्या दे रखा है, y बराबर m x plus A upon m, ये दे रखा है। अब इसमें भी क्या हो जाएगा, एम पैरामीटर हो जाएगा, तो उसके लिए क्या लिखेंगे, where m be the parameter, ये m हो गया हमारा पैरामीटर। अब देखिए इस वाले कर्व में अंडर रूट चल रहा था तो हमने यहाँ से स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करके अंडर रूट को खत्म किया, लेकिन यहाँ पे तो अंडर रूट चल ही नहीं रहा है, तो कोई बात नहीं, अंडर रूट नहीं चल रहा है तो स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करने की जरूरत ही नहीं है, तो इसे डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। देखिए पहले तो इसे इधर ले उठा लाएंगे तो ये हो जाएगा y माइनस एम एक्स बराबर a upon m। हमें क्या करना पड़ता है, इस तरीके से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी पड़ती है, a x square plus b x plus c. यहाँ पे m पैरामीटर चल रहा है तो यहाँ क्या हो जाएगा, a m square plus b m plus c, ऐसे बनाएंगे। तो इसके लिए एम स्क्वायर होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए अभी स्क्वायर नहीं हो रहा है, लेकिन अगर आप स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड कर देते हैं तो वो क्यूबिक इक्वेशन बन जाएगी, जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें ये बनानी है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इस एम को इधर उठा लाएंगे, देखिएगा यहाँ पे एम स्क्वायर बन जाएगा। तो ये देखिए ये आ जाएगा हमारा वाई एम माइनस का एम स्क्वायर एक्स बराबर ए। अब देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है, बस इसे सही ढंग से लगा देते हैं। कैसे, सबसे पहले स्क्वायर वाला, तो ये आ जाएगा हमारा माइनस का, ये आ गया एक्स एम स्क्वायर, उसके बाद ये आ जाएगा प्लस का वाई एम बराबर, ये देखिए ए है प्लस का इधर उठा लाएंगे माइनस का हो जाएगा बराबर जीरो। अब इसमें अगर आप देखेंगे तो पहले माइनस आ रहा है तो माइनस इक्वेशन से हटा दे रहे हैं, मतलब कॉमन लेके जीरो के पास भेज दे रहा है, तो ये हो जाएगा एक्स एम स्क्वायर माइनस का वाई एम प्लस का ए बराबर जीरो। क्या किया, माइनस को कॉमन लेके हटा दिया क्योंकि हमें आगे दिख रहा था। अब देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है, कंपेयर करते हैं और क्या करेंगे, फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो यहाँ लिखेंगे कंपेयर किससे कंपेयर करेंगे? A M square plus B M plus C बराबर ज़ीरो। तो जो जिसके ऊपर हो वही देख लीजिए, एम स्क्वायर के साथ में क्या है? एक्स है, तो ए का मान कितना आ गया? एक्स आ गया। बी का मान देखिए कितना है, बी का मान कितना आ जाएगा? माइनस का वाई आ गया। अब उसके बाद देखिए सी का मान कितना है, सी का मान हो जाएगा ए। तो सारे मान लिख लिए, अब लिखेंगे required envelope. Required envelope, required envelope कितना हो जाएगा हमारा? देखिए ये लिख दिया बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी, बी का मान कितना है? माइनस वाई, लेकिन स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा। फोर लिखा, ए का मान है एक्स और सी का मान है ए, तो यही हमारा क्या है? वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स ए, यही आपका फाइनल आंसर है। और इसमें ये भी अगर आप देखेंगे तो पैरामीटर जो चल रहा है एम, वो इसमें नहीं आया है। तो हमेशा याद रखिएगा इन्वलप सवालों में जो भी पैरामीटर होता है वो लास्ट में नहीं आता, उसे हटाना पड़ता है। तो पहले तो आप इस पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस तरीके से दो कर्व तो हमने आपको बता दिए। तो अब पहला मेथड भी हो गया है कि क्या करते हैं, बस एम को हटाना होता है। एम हटाने के लिए हमने आज बताया कि ये फॉर्मूला यूज करते हैं। साथ में आप क्या कर सकते हैं भाई, एम का मान निकालिए क्वेश्चन से, कर्व से उठा के फिर से उसमें रख दीजिए, तो भी एम का मान मिल जाएगा, एम का मान हट जाएगा ना, और आपको एक इन्वेलप मिल जाएगा। तो ये भी एक तरीका होता है जो वहाँ भी आपको आगे बता देंगे। इसका स्क्रीनशॉट आपने ले लिया है। अब आगे भी कुछ क्वेश्चन हैं, उन्हें भी सॉल्व करवा देते हैं। अब देखिए उसके बाद अगला क्वेश्चन, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है। साथ में जो लोग जीएफ कॉलेज वाले होंगे वहां पर भी मिड टर्म में ये आया था। सेम बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन लिखा था कि show that the envelope of lines. ये आपको एक कर्व दे रखा है, ठीक है, लाइन का कर्व है, और यहाँ पे साथ साथ देखिए लिखा है ना कि M be the parameter. M क्या है? पैरामीटर। तो अभी हमने आपको बता दिया, सवाल में साफ साफ लिखा होगा कि कौन सी चीज पैरामीटर है। तो यहाँ पे एम पैरामीटर है, यानी कि इस कर्व से एम को हटाना है। तो भाई लगाते हैं सेम, बिल्कुल प्रोसेस सेम वही रहेगा। तो हमने यहाँ डाला सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन में सबसे पहले क्या करते हैं, कर्व को लिखते हैं। तो यहाँ हमने लिखा गिवन में y बराबर m x plus under root a square m square plus b square. अब यहाँ पे देखिए इसमें अंडर रूट चल रहा है तो इसे तो हटाना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले ये एम वाली लाइन लिख देते हैं। कौन सी लाइन की, where m be the parameter, ये वाली लाइन लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे कैसे हम हटाते हैं, सेम वही रहेगा वैसे ही। पहले इसको इधर उठा के लाएंगे तो y माइनस एम एक्स बराबर हो जाएगा under root a square m square plus b square. अब यहाँ पे क्या करेंगे, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करके इस अंडर रूट को हटाएंगे। यहाँ पे होल ऑफ स्क्वायर बनेगा, मतलब a square plus b square minus two a b हो गया बराबर। यहाँ से स्क्वायर करेंगे, अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल होगा, बचेगा A square M square plus B square, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको उधर उठा लाते हैं तो ये हो जाएगा Y square plus M square X square minus का टू एम एक्स वाई, और ये इधर आएगा तो माइनस का A square M square plus B square. अब इसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाते हैं। देखिए ये एम स्क्वायर यहाँ है, एम स्क्वायर यहाँ है, कॉमन क्या आएगा X square minus A square, M square common मिल जाएगा। तो ये हमने लिख दिया यहाँ पे X square minus A square और यहाँ से मिल गया एम स्क्वायर कॉमन। अब देखिए एम वाला टर्म लिखेंगे तो ये हो गया माइनस का टू एम एक्स वाई, उसके बाद क्या बचा Y square plus B square, तो Y square plus B square साथ में लिख लेते हैं और ब्रैकेट के अंदर लिख लेते हैं ताकि पता चल सके कि ये सी की वैल्यू है। अब कंपेयर कर दीजिए, तो यहाँ लिखेंगे कंपेयर और यहाँ लिख दी equation A M square plus B M plus C बराबर जीरो, तो ए का मान कितना आ जाएगा X square minus A square, B का मान आ गया माइनस टू एक्स वाई और सी का मान कितना आ गया Y square plus B square. अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे required, required envelope, required envelope ये आ गया, स्पेलिंग गलत होगी यहाँ पे, इनवलप, रिक्वायर्ड इनवलप कितना आ जाएगा बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू पुट करिए, बी का मान इतना है, प्लस हो जाएगा, स्क्वायर करेंगे हो जाएगा four X square Y square, बराबर लगाया फोर लिखा, ए का मान ये आ गया X square minus A square, बिल्कुल सब कुछ सेम चल रहा है। और यहाँ पे सी का मान कितना आ जाएगा Y square plus B square, यहाँ पे प्लस का बी स्क्वायर है भाई, ये इधर आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का, ये छोटी सी मिस्टेक है वैसे सही करिएगा, ये हो जाएगा हमारा माइनस का, ठीक है। अब देखिए फोर से फोर कैंसिल, ये आ गया एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बराबर, यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई करेंगे पहले इसकी इन दोनों से तो ये हो जाएगा X square Y square minus का एक्स स्क्वायर बी स्क्वायर, उसके बाद इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का A square Y square minus minus plus A square B square. अब देखिए यहाँ पे ये जो चल रहा है एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से ये कैंसिल हो गया, ये प्लस वाले माइनस वाले इधर उठा लाते हैं तो ये किसके हो जाएंगे प्लस के हो जाएंगे। तो इसके आगे का यहाँ पे देखिए सवाल, यहाँ हमने लिखा एक्स स्क्वायर और साथ में क्या है एक्स स्क्वायर बी स्क्वायर और फिर उसके बाद लिखा है प्लस का ए स्क्वायर वाई स्क्वायर। देखिए यहाँ पे क्या किया, इन दोनों टर्म को माइनस के थे इधर उठा लाए तो ये प्लस के हो गए, और इधर कितना बचा है बराबर के, इधर केवल बचा है ए स्क्वायर बी स्क्वायर। आप चाहे तो यहीं तक छोड़ दीजिए, लेकिन हम इसे थोड़ा सा एक लाइन और सॉल्व कर सकते हैं। क्या, ए स्क्वायर बी स्क्वायर से पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर दीजिए, तो यहाँ डिवाइड करेंगे बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कैंसिल, क्या बचेगा X square upon A square, ठीक है, प्लस लगाया, यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, क्या बचेगा Y square upon B square बराबर यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो केवल वन बचेगा। ऐसा क्यों किया? क्योंकि हमें दिख रहा है कि ये क्या बन गया है, एक इलिप्स की इक्वेशन बन गई है, यानी यही क्या हो गया है हमारा रिक्वायर्ड क्या हो जाएगा इन्वेलप। और इसमें भी देख लीजिए एम कहीं पर भी नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखिए, ये इसमें कहा जा रहा है find the envelope of the following curve. ये आपको कर्व दे रखा है और इसमें अल्फा पैरामीटर है। देखिए ये अल्फा चल रहा है ना पैरामीटर, तो यहाँ पे क्या करेंगे, क्या हम बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी लगाएंगे? तो भाई सवाल जो है फंस भी सकता है, हो सकता है गलत हो जाए। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हर सवाल में नहीं लगाएंगे इसे। यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो अल्फा चल रहा है यहाँ पर अल्फा की वैल्यू निकाल कर, जो भी हम आपको थोड़ी देर पहले बता रहे थे, एक तरीका ये भी होता है जो भी पैरामीटर है उसे हटाने के लिए भाई उसकी वैल्यू वहां से निकाल के और पुट कर देंगे जाके इसी इक्वेशन में, और वहां से भाई अल्फा हट जाएगा तो वही हो जाएगा इन्वेलप। तो इस वाले सवाल को देखिए हम कैसे लगा रहे हैं। तो हमने यहाँ सॉल्यूशन डाला और सॉल्यूशन में सबसे पहले कर्व लिख लेते हैं। तो हमने लिखा गिवन में a x sec alpha minus का बी वाई कॉसेक अल्फा बराबर A square minus B square. देखिए हमने आपसे कहा कि जो भी हमारा पैरामीटर है उसकी वैल्यू निकाल लीजिए। अल्फा यहाँ पर भी है, अल्फा यहाँ पर भी है, तो यहाँ से ऐसे तो वैल्यू निकालना पॉसिबल है नहीं। ऐसे अगर कोई नॉर्मल इक्वेशन होती तो हम वैल्यू निकाल लेते, लेकिन यहाँ पे वैल्यू निकालना पॉसिबल है नहीं। तो वैल्यू निकालने के लिए हम देखिए क्या लिखेंगे, यहाँ लिखा हमने differentiation partially with respect to alpha. जो भी हमारा पैरामीटर होगा उसी के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएशन कर देंगे। डिफरेंशिएशन पार्शियली है, पार्शियली का जब भी डिफरेंशिएशन होता है इसका मतलब है केवल उसी को देखिए, बाकी सारा एज अ कांस्टेंट माना जाएगा। तो ये अल्फा है यहाँ पे देखिए, तो जब हम इसका क्या करेंगे डिफरेंशिएशन, तो ए एक्स क्या हो गया, ये तो कांस्टेंट हो गया, तो इसे ऐसे ही छोड़ दिया, केवल सेक अल्फा का होगा। सेक अल्फा का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, सेक अल्फा टेन अल्फा, भाई यही तो हो जाएगा। उसके बाद देखिए माइनस लगाया, यहाँ पर भी अल्फा यहाँ पे रहे, बी वाई, बी वाई ये क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट हो जाएगा, तो ये बी वाई कांस्टेंट हो जाएगा। क्यों ये सब कांस्टेंट हो रहा है, तो भाई ये पार्शियली डिफरेंशिएशन हो रहा है और ये पूरा चैप्टर हम आपको पढ़ा चुके हैं। अब देखिए कॉसेक अल्फा का क्या हो जाएगा, कॉसेक अल्फा का डिफरेंशिएशन होता है माइनस का कोसेक कॉट, तो यहाँ पे माइनस पहले से चल रहा है, माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा कॉसेक अल्फा और कॉट अल्फा, ठीक है। और बराबर में क्या चल रहा है, बराबर में भाई यहाँ पे देखिए ये है A square minus B square. जब आप इसका पार्शियली डिफरेंशिएशन करेंगे तो यहाँ अल्फा है ही नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जब भी पार्शियली की बात आती है तो केवल उसी चीज़ को देखते हैं जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, बाकी सारे एज अ कांस्टेंट हम उसके संग बिहेव करते हैं। तो ये इक्वेशन बन गई। अब यहाँ से हम मान निकालते हैं, देखिए कैसे हमने क्या किया, यहाँ लिखा a x sec alpha टेन अल्फ़ा। अब ये जो पूरी मान है इसे उधर पहुँचा दे रहे तो ये माइनस का हो जाएगा, माइनस का b y cosec alpha cot alpha. अब देखिए अल्फ़ा वाले एक साइड कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे है सेक अल्फ़ा टेन अल्फ़ा, ठीक है, और ये अल्फ़ा वाला है तो ये इसके नीचे आ जाएगा, तो ये आ गया कॉसेक अल्फ़ा और कॉट अल्फ़ा आ गया, बराबर ये चल रहा है माइनस का बी वाई, ये ए एक्स था इसे इसके नीचे ले आएँगे तो ये हो गया ए एक्स। तो क्या किया, अल्फ़ा वाले एक तरफ, कांस्टेंट वाले एक तरफ, तो ये इक्वेशन बन गई। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो भाई ये आएगा टेन क्यूब अल्फ़ा, बराबर में चल रहा है माइनस का b y upon a x. Solve करके भाई देख लीजिएगा, सेक को चेंज करेंगे वन अपॉन कॉस में, कॉसेक को चेंज करेंगे वन अपॉन साइन में, कॉट को चेंज करेंगे कॉस अपॉन साइन में, इस वाले टेन को रहने दीजिएगा। सॉल्व करेंगे तो आपको यही मिलेगा, क्या मिलेगा, यहाँ पे पूरा टेन स्क्वायर बन जाएगा, एक टेन चल रहा है तो ये हो जाएगा टेन क्यूब, ठीक है, डायरेक्ट लिख दिया है, याद रखिएगा, इसे सॉल्व करने पर टेन क्यूब बन गया। अब यहाँ से इस क्यूब को हटाएँगे तो पावर उधर जाएगी, वन बाई थ्री हो जाएगी, या तो ऐसे कर लीजिए दोनों और क्या करेंगे, क्या करेंगे वन बाई थ्री लगा देंगे तो यहाँ से ये वाला थ्री हट जाएगा और आपको टेन अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी कितनी, माइनस का b y upon a x. ये देखिए इस तरीके से पावर को हटा सकते हैं ना, जब यहाँ से थ्री पावर हटाई, अरे जैसे कि स्क्वायर हटाते हैं उधर अंडर रूट चलता है, सेम उसी तरीके से यहाँ क्यूब हटाएँगे इधर वन बाई थ्री चल गया। भाई ये देखिए अगर इधर कोई यहाँ पे ए एक्स लिखा है, इस पर स्क्वायर चढ़ा है और यहाँ पे क्या लिखा है, मान लेते हैं टू लिखा है, ठीक है, तो जब आप स्क्वायर हटाते हैं तो इधर अंडर रूट चढ़ाते हैं ना, इसका मतलब क्या है कि ये स्क्वायर है इधर गया तो पावर वन बाई टू तो हो गई, तो यही तो काम यहाँ पे किया है, क्यूब गया पावर वन बाई थ्री हो गई, बस मतलब उसका उल्टा हो गया। अब देखिए यहाँ से हम इसे तोड़ दे रहे हैं और करके लिख लीजिएगा, टेन अल्फा का मान कितना आ गया, माइनस का बी वाई और ये आ गया वन बाई थ्री और अपॉन में ए एक्स की पावर वन बाई थ्री, इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। तो टेन अल्फा का मान इतना आ गया। अब यहाँ से देखिए अल्फा का मान निकालेंगे तो टेन इनवर्स हो जाएगा, इसकी जरूरत नहीं है। हमने आपसे क्या कहा, जो भी पैरामीटर है उसका मान निकालना है, तो जो भी मान साथ में चल रहा है ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन तो चलने देते हैं। यहाँ पे देखिए क्या चल रहा है अल्फा के साथ में, सेक अल्फा, यहाँ पे क्या चल रहा है कोसेक अल्फा, तो अल्फा तो हमें हटाना ही है, अल्फा डायरेक्ट नहीं मिल सकता है। तो यहाँ पे जो ट्रिग्नोमेट्री साथ में फंक्शन चल रहा है सेक और कॉसेक, इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं, वैल्यू निकाल के यहाँ पुट कर देंगे, वही हमारा इन्वेलप होगा, जैसे कि टेन मिल चुका है। अब अगर एक ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन आपके पास है तो बाकी क्या आप पाँचों निकाल सकते हैं, पाँचों तो निकालने की जरूरत ही नहीं है, केवल हमें सेक और कॉसेक निकालना है, निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से। देखिए ये हमने बनाया ट्रायंगल 90 डिग्री का, और यहाँ पे देखिए अगर टेन का मान कितना होता है, टेन अल्फा बराबर होता है लंब बटे आधार, मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये हो गया परपेंडिकुलर मतलब लंब, ठीक है, और ये क्या हो गया आधार हो गया। तो ये हमारे एंगल में लंब कितना दे रखा है, माइनस का बी वाई की पावर वन बाई थ्री, ठीक है, आधार कितना दे रखा है मतलब बेस ए एक्स की पावर वन बाई थ्री। तो जब आप इसका कर्ण निकालेंगे हाइपोटेनियस तो कितना निकलेगा, अंडर रूट में ए एक्स की power two by three plus लगाया बी वाई की पावर टू बाई थ्री, क्योंकि स्क्वायर होता है तो ये माइनस हो जाएगा कैंसिल। और यहाँ पे देखिए इतना बड़ा आपको कर्ण मिलेगा, तो यहाँ पर इतना बड़ा ना लिखकर इसे हम के मान लेंगे। क्या मान लेंगे? के मान लेंगे। तो थोड़ा सा साफ सफाई से ट्रायंगल बना लीजिएगा, ये लंब, ये आधार और ये कर्ण। अब देखिए यहाँ से सेक का मान मिल सकता है, सेक अल्फा बराबर, सेक क्या होता है आपको पता, जैसे हमने आपको बताया टेन अल्फा बराबर होता है लंब बटे आधार, ऐसे ही सेक का मान कितना होता है कर्ण बटे आधार। तो कर्ण का मान कितना है इतना, मतलब हाइपोटेनियस अपॉन में परपेंडिकुलर, सॉरी हाइपोटेनियस अपॉन में बेस। तो हाइपोटेनियस कितना है, इसको हमने के मान लिया है, ठीक है। आप चाहें तो के की वैल्यू भी रख सकते हैं, उसे हम लास्ट में जाके पुट कर देंगे। और अपॉन में बेस कितना है ए एक्स की पावर वन बाई थ्री। अब इसी तरीके से कोसेक का मान निकाल लेंगे। कॉसेक अल्फा का मान कितना होता है, देखिए साइन का उल्टा कोसेक होता है, तो साइन का होता है लंब बटे कर्ण, तो इसका हो जाएगा कर्ण बटे लंब, यानी कि ये भी हो जाएगा के अपॉन में माइनस का बी वाई की पावर वन बाई थ्री। ये सारे जो मान हैं यहाँ पे जाकर पुट कर दीजिए। तो यहाँ लिखेंगे these values putting in equation one. Equation one में देखिए यहाँ पे हम पुट करके आपको दिखा रहे हैं, ये लीजिए यहाँ पे पुट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या है, ए एक्स है, लिख दिया। सेक की वैल्यू कितनी आई है, इतनी आई है, लिख देते हैं। ये है के अपॉन ए एक्स की पावर वन बाई थ्री। उसके बाद क्या कर रहे हैं, यहाँ पे क्या चल रहा है, माइनस लगा लिया, और यहाँ पे क्या है, बी वाई भी लिख दिया, और कोसेक का मान इतना है, इसे लिख देते हैं के अपॉन माइनस का बी वाई की पावर वन बाई थ्री। आप चाहें तो भाई ये वाले जो माइनस है इसे बाहर ही लगा कर रख दीजिए इस तरीके से, तो थोड़ा सा सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी। ये लीजिए इस तरीके से भी तो लिखा सकते हैं। यहाँ पे देखिए लिख दिया मान। ऐसा करने से क्या हुआ, ये वाला माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दो सिंबल चल रहे हैं। अब उसके बाद देखिए बराबर में क्या चल रहा है, A square minus B square. अब देखिए ये देखिए ए एक्स और ए एक्स, यहाँ पर भी इसकी ए एक्स की पावर कितनी है वन, ये पावर ऊपर जाएगी तो ये भी हो जाएगी कितनी, यहाँ पे पावर कितनी हो जाएगी माइनस का वन बाई थ्री। तो one minus one by three मिलकर कितना हो जाएगा टू बाई थ्री। साथ में के यहाँ पर भी है, के यहाँ पर भी है, कॉमन के को निकाल लेंगे। ये लीजिए कॉमन भी निकाल लिया, इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा ए एक्स की पावर टू बाई थ्री। भाई सॉल्व करके देख लीजिए, ऐसे देखिए यहाँ पे माइनस और माइनस प्लस हो गया, और ये भी देखिए दोनों में सेम है, इसकी पावर वन है पूरे की देखिए, और ये पावर ऊपर जाएगी माइनस वन बाई थ्री, तो one minus one by three कितना हो जाएगा टू बाई थ्री। तो ये हो गया टू बाई थ्री, और बराबर में कितना चल रहा है A square minus B square. अब देखिए के का मान अब पुट कर दीजिए, ये वाला सेम यही मान है, बस अंडर रूट में है। तो के का मान देखिए, अगर आपको यहाँ साफ ना दिख रहा हो तो हम यहाँ पे के का मान लिख रहे हैं, कितना है ए एक्स की power two by three plus B Y की पावर टू बाई थ्री इतना, और साथ में के का मान रख दिया। अब ये सारी चीज़ें सेम रहेंगी। ये हमने रख दिया ए एक्स की power two by three plus B Y की पावर टू बाई थ्री और बराबर A square minus B square. अब देखिए ये दोनों चीज़ें सेम है, इसकी पावर अगर हम अंडर रूट हटा दें तो अंडर रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन बाई टू, तो ये पावर वन बाई टू, इसकी पावर वन, तो one plus one by two कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू। तो ये हो गया ए एक्स की power two by three plus B Y की पावर टू बाई थ्री और टोटल की पावर कितनी हो जाएगी, थ्री बाई टू। भाई दोनों को सॉल्व करेंगे तो पावर में आ जाएगा थ्री बाई टू और बराबर क्या चल रहा है, A square minus B square. अब देखिए ये पावर उधर जब जाएगी तो पलट जाएगी, तो ये हो जाएगा ए एक्स की power two by three plus B Y की पावर टू बाई थ्री बराबर A square minus B square की पावर कितनी हो जाएगी, टू बाई थ्री। यही आपका क्या है, फाइनल आंसर है। देखिए क्या किया, इस पावर को उधर ले गए तो ये पावर क्या हुई, चेंज हो गई, ठीक है, थ्री बाई टू से टू बाई थ्री हो गई। तो यही आपका फाइनल आंसर है। तो आप पहले तो इस पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कैसे करना है सेम वही वैसे ही करना है। देखिए यहाँ तक पहुंचेगा, ये दो लाइंस लिख लेंगे, उसके बाद ये अगला सवाल है, इसे सॉल्व करिएगा, फिर इसे सॉल्व करिएगा। तो आज के क्लास में दो चीज़ें बताई, पहला बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी से किस तरीके से सवाल को सॉल्व करते हैं, उसके बाद इन्वलप निकालने का तरीका, जो भी पैरामीटर है उसकी वैल्यू निकाल के उसी में पुट कर दीजिए, पैरामीटर निकल जाएगा। अब इसी तरीके से दो क्वेश्चन और आपको बता देते हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए। उसके बाद देखिए अगला एक क्वेश्चन है, इसे हमने सॉल्व कर दिया है, सेम उसी तरीके से सॉल्व होगा जैसे अभी हमने आपको बताया। देखिए क्वेश्चन में ये कर्व दे रखा है और अल्फा क्या है, पैरामीटर है, तो इसके लिए देखिए हमने कर्व लिखा है। बस इसमें याद रखिए जब भी आप वैल्यू पुट करते हैं तो हमें पार्शियली डिफ्रेंशिएशन करना पड़ता है, तो इसके लिए यहाँ पे अल्फा पैरामीटर चल रहा है। अगर यहाँ पे अगर आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो दो जगह अल्फा है तो फर्स्ट सेकेंड लगाना पड़ेगा, तो ऐसा ना करना पड़े तो इसके लिए क्या किया है, जो साइन अल्फा कॉस अल्फा है इससे इक्वेशन को डिवाइड कर दिया पूरी इक्वेशन को। या तो आप ऐसे भी कह सकते हैं इसको हम क्या करें, इसके नीचे ले गए। देखिए ध्यान से, जब हम इसको इसके नीचे लेकर आए तो भाई इसके नीचे भी आएगा, इसके नीचे भी आएगा। जब ये वाला पार्ट इसके नीचे आएगा, देखिए इसके नीचे जब आएगा तो कॉस से कॉस कैंसिल, केवल बटे में साइन बचेगा और वन अपॉन साइन क्या होता है, कोसेक, देखिए लिखा हुआ है। ऐसे जब ये वाला पार्ट इसके नीचे आएगा तो यहाँ पे देखिए साइन से साइन कैंसिल, क्या बचेगा, अपॉन में कॉस, और वन अपॉन कॉस क्या होता है, सेक होता है, तो ये देखिए सेक लिखा है बराबर में एल। तो आपको इस तरीके से इक्वेशन बना लेनी होगी, वरना आपको यहाँ पे फर्स्ट सेकेंड लगाना पड़ेगा जो आपके लिए टफ पड़ जाएगा। तो इस तरीके से इक्वेशन बना ली, बना ली इक्वेशन नंबर वन। अब यहाँ पे देखिए अल्फा ये है, अल्फा ये है, यानी कि आपको मान किसका निकालना है, कोसेक अल्फा का और सेक अल्फा का निकाल लेंगे। देखिए पार्शियली डिफरेंशिएशन किया, कोसेक का माइनस का कोसेक कॉट होता है और सेक का सेक टेन होता है। सॉल्व किया, सेक वाले एक तरफ, मतलब कि अल्फा वाले एक तरफ, वेरिएबल बाकी एक तरफ कर दिए। यहाँ पे देखिए फिर से वही चीज बनी है, ऊपर क्या है सेक टेन है, नीचे है कोसेक कॉट, सॉल्व करेंगे टेन क्यूब बनेगा। यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप इसे चाहें उल्टा भी कर सकते हैं, जैसे कि क्या करें, इसको इसके नीचे ले आए, इसको इसके नीचे ले आए तो इक्वेशन पलट जाएगी, मतलब ये ऊपर हो जाएगा, ये नीचे हो जाएगा, ऐसे ये ऊपर हो जाएगा, ये नीचे हो जाएगा, यहाँ पे कॉट क्यूब बन जाएगा। बस याद रखिएगा टेन कब बनेगा, जब ऊपर टेन चल रहा होगा तब, भाई सॉल्व करके देख लीजिएगा तभी ये आएगा, ठीक है, वरना अगर ये टेन नीचे हुआ तो वो कॉट बन जाएगा। तो ये हमारा बन गया टेन का मान निकाल लिया, जब मान मिल गया तो यहाँ से जिसकी जरूरत थी सेक और कॉस की निकाल लिया हमने, किससे, पाइथागोरस थ्योरम से। देखिए हमारा टेन का मान कितना होता है, लंब बटे आधार, मतलब कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो देखिए परपेंडिकुलर और बेस इतना है तो इसका हाइपोटेनस निकाल लिया, इतना मिल गया, इसे के मान लिया क्योंकि इतना बड़ा कहाँ तक ढोकर चलेंगे, तो निकाल लिया दोनों के मान। देखिए सेक का हो जाएगा आपका कितना, कर्ण बटे कितना हो जाएगा आधार, और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका कर्ण बटे में लंब। तो दोनों के मान निकालिए, इक्वेशन वन में जाके पुट कर देंगे, के के दोनों में कॉमन ले लिया। यहाँ पे देखिए दोनों सेम चीजें हैं, पावर ऊपर जाएगी तो one minus one by three two by three, one minus one by three two by three, इतना मान आ गया। के का मान ये वाला जो यहाँ पे माना था पुट कर दिया, और यहाँ पे देखिए फिर से ये पावर इसकी वन बाई टू, इसकी पावर वन, दोनों जोड़ेंगे तो three by two, three by two अगले स्टेप में पावर हटा के इधर पहुंचा दी तो टू बाई थ्री होगी। बस इतना सा सवाल है और ये आपका इन्वेलप निकल आया, और इसमें भी जो हमारा अल्फा पैरामीटर चल रहा था वो इसमें नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से सेम ये भी क्वेश्चन है, इसमें कर्व है, अल्फा पैरामीटर दे रखा है, इक्वेशन देखिए यहाँ पे इसके इधर कुछ नहीं चल रहा है, डायरेक्ट कांस्टेंट है तो कुछ करना ही नहीं है, डायरेक्ट इसे इक्वेशन बनानी है, पार्शियली डिफरेंशिएशन करना है, वैल्यू निकाल लेनी है टेन की। फिर पाइथागोरस थ्योरम से देखिए यहाँ पे किसकी जरूरत है, साइन की और कॉस की, तो साइन और कॉस की वैल्यू निकाल ली, साइन का हो जाएगा लंब बटे कर्ण और कॉस का हो जाएगा आधार बटे कर्ण, तो दोनों की वैल्यू निकाल के पुट कर दिया। यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिए क्या कि जब वैल्यू पुट किया तो ये x square x square x की पावर फोर, ऐसे ही वाई की पावर फोर हो गया। के का मान ये नीचे चल रहा है अंडर रूट में, और आपको पता ही होगा कि अगर इस तरीके से लिखा हो टू अंडर रूट टू तो ये कैंसिल होके कितना आता है, अंडर रूट टू होता है, मतलब कि जो ऊपर चीज लिखी है टू इसे ऐसे लिख सकते हैं टू इंटू में, मतलब इस तरीके से लिखते हैं। ये देखिए इस वाले टू को ऐसे लिखा जा सकता है दो बार अंडर रूट लगा के, दो बार अंडर रूट लगाएंगे मल्टीप्लाई में तो अंडर रूट से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, केवल डिजिट मिल जाएगी हमें। तो एक अंडर रूट से एक अंडर रूट कैंसिल हो गया, मिल गया ना। तो सेम यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी दो अंडर रूट हो गए मल्टीप्लाई में, तो एक कैंसिल हो गया तो एक बचा है, बराबर में ए स्क्वायर चल रहा है। यहाँ पे देखिए अंडर रूट का मतलब पावर वन बाई टू, तो वन बाई टू इधर पावर है, जब इसे उधर ले जाएंगे तो ये पावर केवल टू अपॉन वन होगी। देखिए यहाँ पावर वन बाई टू है, ये जब उधर गई तो टू अपॉन वन होगी, मतलब कि पावर टू हुई, तो यहाँ पे पावर टू पहले चल रही है और टू इंटू टू कितना हो गया, फोर हो गया। तो फाइनली हमारा इन्वेलप इसमें इतना निकल कर आया है। तो सबसे पहले आप क्या करिए, इस पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस तरीके से हमने आज के क्लास में कई सारे आपको क्वेश्चन बताए और सारे बस देखिए दो ही तरीके बताए हैं, सभी सवाल सिमिलर ही थे। तो उम्मीद करते हैं सारे सवाल आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। कल मिलेंगे सेम टाइम, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।